सिंधी पंचायत भवन तिल्दा में समाज के करिप 1370 मतदाव ने वोट डाल कर अपना अध्यक्ष चुना इसके बाद 6 बजे से मत करना शुरू ही जिसमें शुरू से ही गिंती में चमाल लाल आगे बन रहे और रंत में 436 वोट से जीत हासिल की उन्हें 973 वोट मिली जबकि प्रतिद्वन्दी को 467 वोट मिली इस चुनाव प्रक्रिया में तिल्दा नेवरा शेहर में निवास करने वाले लोग ही मतदान कर सकते थे चुनाव पर नाम आते हैं समाच के लोगों द्वारा नौर नियुक तद्ध्यक्ष छमनलाल खोप चंदानी का गुलाल लगा के फुल पहना कर आतिश बाजी कर स्वागत किया इस उसर पर चमनलाल ने उपस्ति सभी लोगों का धन्यवाद व्यक्त करते हुए कहा कि आप लोगों ने मुझे पर अध्यक्ष पत की महतुपून जिम्मेदारी निभाने का विश्वास जता है उसके लिए मैं आप सभी लोगों का आभार व्यक्त करता हूँ मैं पूरे निष्ठा वाइमांदारी के साथ समाज के हित में निरंतर कारे करता रहूँगा सभी के सहयोग से जीत मिली है जो चुनाव मैदान में थे और पराजित हुए थे वे भी अपने उन्हें साथ लेकर काम करेंगे तिल्दा नेवरा से अजयने ताम की रिपोर्ट